हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे हम बाई साइड की तरफ अपने लिए परफेक्ट ट्रेडिंग सेटअप फाइंड कर सकते हैं फॉर INTRADAY TRADING। यानी अगर आप INTRADAY TRADING करते हैं तो बाई साइड की तरफ आप अपने लिए कैसे परफेक्ट ट्रेडिंग सेटअप तैयार करेंगे और उसके बेसिस पे हमें कैसे ट्रेड लेना है। क्योंकि अगर आप सेटअप तैयार करके ट्रेड इनिशिएट करते हो तो वहाँ पे प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, फिर वहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं और लॉसेस के चांसेस कम रहते हैं। तो आपको जब भी ट्रेड लेना, चाहे आप इंट्राडे लो, पोजिशनल लो या फिर स्विंग ट्रेडिंग लो, कोशिश आपको करना है कि आप अपने लिए एक ट्रेडिंग सेटअप तैयार करो और उसके बेसिस पे एंट्री लेना है। तो वो कैसे एंट्री लेना, चलिए इस चीज़ को समझते हैं और सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आते हैं और ये जो चार्ट है आपका डेविस लैब का चार्ट है, 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। अगर आप देखें तो ये 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। तो 15 मिनट टाइम फ्रेम के बेसिस पे हम यहाँ पे INTRADAY TRADING आसानी से कर सकते हैं। लेकिन हम INTRADAY TRADING कैसे करेंगे, हम अपने लिए परफेक्ट सेटअप तैयार करेंगे बाई साइड की तरफ। तो परफेक्ट सेटअप जो तैयार करेंगे, यहाँ पे हम तीन चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम लेंगे ट्रेंड लाइन, यानी यहाँ पे हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे और ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। अगर आपको नहीं पता है तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना सीख सकते हैं। और हम ट्रेंड लाइन इस तरीके से ड्रॉ करेंगे और ट्रेंड लाइन हमारा क्या करना चाहिए, हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करना चाहिए। यानी ट्रेंड लाइन हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करेगा, यानी प्राइस आपका यहाँ पे इस तरीके से काम करना चाहिए। अब हमें बाई साइड की तरफ कहाँ पे जाना है, जहां पे ट्रेंड लाइन जो सपोर्ट के रूप में काम कर रहा वहां पे हमें क्या चाहिए, एक पॉजिटिव कैंडलस्टिक चाहिए। दूसरा पॉइंट क्या है कि हमें एक जबरदस्त पॉजिटिव कैंडलस्टिक पैटर्न चाहिए। तो दो पॉइंट यहां पे हो गया, हमें पॉजिटिव कैंडलस्टिक पैटर्न और ट्रेंड लाइन लेना है। तीसरा पॉइंट है कि हमें फिबोनाची लेवल्स ड्रॉ करना है, फिबोनाची लेवल्स यहाँ पे लाना है। और इसी तीन पॉइंट के बेसिस पे हम क्या करेंगे, अपने लिए एक परफेक्ट सेटअप करेंगे जिसके बेसिस पे हम INTRADAY TRADING में बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। अब यहाँ पे आपको देखने की जरूरत है, एक लो यहाँ पे बना, दूसरा लो यहाँ बना, इन दोनों लो को ज्वाइन करते हुए हम क्या कर सकते हैं, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। ये हमारा ट्रेंड लाइन हो गया। अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। जब प्राइस आपका ऊपर गया तो यहाँ पे आपका क्या फॉर्म किया है, एक आपका पॉजिटिव कैंडलस्टिक पैटर्न का यहाँ पे फॉर्मेशन किया है। तो ये जो पॉजिटिव कैंडलस्टिक पैटर्न है ये काफी हद तक आपका क्या है, बुलिश इनगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न है।
और यहाँ पे कई बार आपको क्या देखने को मिलेगा, मॉर्निंग स्टार भी देखने को मिलेगा और काफ़ी हद तक आप इसको मॉर्निंग स्टार भी बोल सकते हैं, परफेक्ट तो नहीं है लेकिन उसके वे में ट्रीट कर सकते हैं। और उसके बाद जैसे ही प्राइस आपका इस लेवल के करीब ऊपर जाएगा, यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ यहाँ पे हम क्लियर कट एंट्री ले सकते हैं। लेकिन हमें इसके लिए उससे पहले फिबोनाची लेवल्स को भी देखना पड़ेगा। तो चलिए अब यहाँ पे हम क्लियर कट ड्राइंग करते हैं सारे कुछ इंडिकेटर्स को यूज करते हुए। अब देखिए यहाँ पे हमारे सामने परफेक्ट पूरा ट्रेडिंग सेटअप बन के तैयार है। ये हमारा ट्रेंड लाइन है, ये हमारा फिबोनाची लेवल्स है और उसके बाद हमें यहाँ पे एक बुलिश इनगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न यानी पॉजिटिव कैंडलस्टिक पैटर्न दिखा है। यानी पहला हमने ट्रेंड लाइन को लिया, दूसरा हमें कैंडलस्टिक पैटर्न दिखा बुलिश इनगल्फिंग, तीसरा हम यहाँ पे फिबोनाची लेवल्स लिए। अब हमें जो एंट्री लेना है इस लेवल के आसपास हम एंट्री लेंगे। ये जो पॉइंट होगा हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा और टारगेट प्राइस क्या होगा, फिबोनाची लेवल्स का जो हाईएस्ट पॉइंट है वो टारगेट के रूप में काम करेगा। नहीं तो आप यहाँ पे ट्रेलिंग एसएल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला जो भी लेवल्स है इसको छोड़ के नजदीक वाला है, ये हमारा टी वन बन जाएगा टारगेट वन, ये हमारा टारगेट टू यानी फाइनल टारगेट प्राइस हमारा यही रहेगा। तो इस लिहाज से अगर आप देखो तो एसएल काफ़ी छोटा सा बन रहा है और पहला टारगेट भी काफ़ी बिग बन रहा है। यानी हमें लास्ट में क्या चेक करना है, रिस्क रिवॉर्ड। तो रिस्क रिवॉर्ड भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में ही है, रिस्क काफ़ी कम है और रिवॉर्ड यहाँ पे हमें अच्छा खासा मिलता हुआ दिख रहा है। तो बस ये तीन चीज़ आपका बेसिक चीज़ है, लेकिन ये तीनों चीज़ एक साथ मिलके आपको पावरफुल एंट्री पॉइंट देगा, पावरफुल आपको बाइंग पॉइंट बताएगा जहाँ पे आपको बाई साइड की तरफ जाना है। और उसके बाद यहाँ पे अगर आप बाई साइड की तरफ जाते हैं तो अच्छा खासा प्रॉफिट आप बना सकते हैं। इसके बेसिस पे आप चाहो तो ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हो अगर स्टॉक्स एफएनओ में अवेलेबल है तो आप यहाँ पे नियरेस्ट जो भी आपका कॉल ऑप्शंस बनता है स्लाइटली इन द मनी, वो कॉल ऑप्शंस आप बाई करके ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हो, फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हो, इंट्राडे में भी ट्रेड कर सकते हो और चाहो तो आप डिलीवरी में भी ट्रेड कर सकते हो। जो मन है वो ट्रेड सेटअप आप यहाँ पे अपने सहूलियत के अकॉर्डिंग आप ले सकते हो। बस जो तीन चीज आपको बताया, ट्रेंड लाइन, फिबोनाची लेवल्स और क्या होना चाहिए, हमें एक पॉजिटिव कैंडलस्टिक पैटर्न बनना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए फिबोनाची लेवल्स का यहाँ पे भी इस्तेमाल करने जा रहे हैं। जब भी ये पॉजिटिव कैंडलस्टिक पैटर्न बना है तो यहाँ पे क्या है, फिबोनाची लेवल्स का 50% है, इसको भी ब्रेक करके ऊपर निकला, मतलब ये जो 50% का लाइन है ये भी हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। दो सपोर्ट लेवल, एक तो आपका ट्रेंड लाइन सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है, एक आपका फिबोनाची लेवल्स भी सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। तो दोनों लेवल हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करना चाहिए, दोनों लेवल्स हमें कुछ ना कुछ इंडिकेशंस दे रहा है। तो इसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहते हैं कि अगर आप टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं या फिर फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हैं तो हमने इसके लिए एक स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप equity2commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, और वहां पे आप देख सकते हैं फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में from basic to advance technical analysis, candlestick pattern और स्टॉक मार्केट के बारे में भी आपको बेसिक से एडवांस लेवल तक बताया गया है। और हमने कोर्स को इस तरीके से डिजाइन किया है कि आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं और आप चाहो तो स्टॉक मार्केट को अपना कैरियर ऑप्शंस के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके वहाँ पे जरूर विजिट कीजिए। कुछ भी डाउट कंफ्यूजन होता है तो आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और हम दूसरे एग्जाम्पल को देखते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है हमारा H D F C life insurance का आवरली चार्ट। और आवरली चार्ट के बेसिस पे भी बहुत सारे लोग INTRADAY TRADING करते हैं, या नहीं तो आप स्विंग ट्रेडिंग या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। INTRADAY TRADING के लिए हमने टाइम फ्रेम बता ही दिया, यानी इसका इस्तेमाल हम डिफरेंट टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। मेन बताने का पीछे मकसद यही है। अब यहाँ पे भी हम तीन चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। इस लोएस्ट पॉइंट और इस लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए हमने ट्रेंड लाइन इस तरीके से ड्रॉ कर दिया। अब ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के बाद हमें क्या करना है, फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स भी ड्रॉ करना है। और फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स की अगर हम बात करें, देख सकते हैं 78% के करीब का लेवल है, इसके नज़दीक से लौटा है, यानी ले-, लेवल भी हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। उसके बाद अब हमें क्या चाहिए, एक पॉजिटिव कैंडलस्टिक पैटर्न चाहिए। अब प्राइस देखिए, कैंडल इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, जब इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है in the mean time Fibonacci retracement levels आपका 61% और 50% दोनों को ब्रेक करके ऊपर निकल गया, यानी ये दोनों भी आपका सपोर्ट के रूप में काम करने लग गया है। और यहाँ पे पॉजिटिव कैंडलस्टिक पैटर्न बना है, morning star positive candlestick pattern का फॉर्मेशन किया है, यानी जो तीन कंडीशंस था वो तीनों कंडीशंस को ये पूरी तरीके से सेटिस्फाई कर रहा है। यानी इसके बेसिस पे यहाँ पे हम एंट्री ले सकते हैं। ये हमारा लगभग एंट्री पॉइंट बन जाएगा, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं, ये हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। उसके बाद फर्स्ट टारगेट प्राइस हमारा ये होगा, सेकेंड टारगेट प्राइस और फाइनल टारगेट प्राइस हमारा ये हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर आप देखें तो रिस्क और रिवॉर्ड काफ़ी हद तक हमारे फेवर में दिख रहा है। यानी इनिशियल की बात करें तो लगभग आपका one is to one risk reward ratio है। अगर हम इसको इंक्लूड करते हैं तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपका काफ़ी हद तक आपके फेवर में मिलता हुआ दिख रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पे हम ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हैं और इस ट्रेडिंग सेटअप के बेसिस पे अगर आप ट्रेड करते हो तो यहाँ पे आप रिस्क को काफ़ी हद तक मिनिमाइज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे हम कोई एक इंडिकेटर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, हम मल्टीपल फैक्टर को इंक्लूड करते हुए यहाँ पे हम अपने लिए ट्रेडिंग सेटअप फाइंड कर रहे हैं, जो कि हमें ब्रेकआउट फाइंड करने में या फिर रिवर्सल को आइडेंटिफाई करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और यहाँ पे आप ट्रैप से भी आसानी से बच सकते हैं, क्योंकि ट्रैप अगर बिछाया जाएगा तो कोई ना कोई एक जगह हमें वहां पे देखने को मिल जाएगा। अगर पॉजिटिव कैंडलस्टिक पैटर्न बन रहा है, मतलब मार्केट को ऊपर जाने से कोई नहीं रोक सकता, जबरदस्त हमें अपसाइड मूव देखने को मिलेगा। इसलिए इसका एक्यूरेसी लगभग हम 80% के आसपास लेके चल सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है लेकिन काफ़ी पावरफुल है। जनरली लोग इसका इस्तेमाल नहीं करते एक साथ, आपको तीनों को एक साथ इस्तेमाल करना है, फिर आपके लिए परफेक्ट बाइंग पॉइंट बन जाएगा, आप मार्केट में सही जगह पे बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हो। सो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
जय हिंद।